बॉल्यूट की पटाका गुड़ी आलिया भट अपने क्यूट लुक्स और शांदार आक्टिंग के दम पर ओडियंस की फेवरेट बन गई है आलिया की लाइट से जुड़े कुछ इंट्रेस्टिंग फैक्स आर कमिंग राइट आ बॉल्यूट की सेंसेशन आलिया भट इंडिया नहीं है येस यूँ हर्द राइट आलिया इंडिया नहीं बलकी ब्रिटिश सिटिजन है आलिया ने बॉल्यूट में अपना पहला कदम 6 साल की उम्र में रखा था उन्होंने प्रीती जिंटा के बच्पन का रोल निपाया था आलिया ये कभी नहीं चाहती थी कि उनकी फादर डिरेक्टर महेश भट आलिया को बॉल्यूट में लॉंच करे इसलिए आलिया ने अपना डेब्यू करण जोहर की फिल्म स्टूट आफ दियर से किया था आपको ये जानकर हैरानी होगी कि फिल्म डिरेक्टर की बेटी होने की बावजूद आलिया ने स्टूट आफ दियर के लिए 500 लड़कियों के साथ और्डिशन दिया था इनिशली आलिया भट और उनकी उपस मोमेंट्स काफी हेडलाइन्स बनाते थे ये तब शुरू हुआ जब करण जोहर की शो कौफी विद करण में आलिया ने प्रेसिडेंट आफ इंटिया की नाम की बजाए एक इंटियन किंग का नाम बताया था जी सिनी एवाद्स के दौरान आलिया स्टेज पर परफॉर्म कर रही थी जब उनकी विक का एक हिस्सा नीची स्टेज पर गिर गया वह मौझूद बॉलिवूद के कई बड़े स्टास आलिया पर हसी भी बद्दा डिड नॉट स्टॉप हर आलिया ने अपनी पूरी परफॉर्मेंस काफी पैशनेंटली कम्प्लीट की आलिया ने भली ही अपना डेब्यो एक ग्लामरिस रोल से किया हो मगर अपनी दूसरी ही फिल्म में उन्होंने अपनी वर्सितालिटी सब कुद दिखा दी डिरेक्टर इम्द्यासली की फिल्म हाईवे की बॉक्स ओफिस और क्रिटिकल सक्सेस के बाद आलिया प्रूव्ट अपॉइंट टू एव्रीवान आलिया ने एक कैंड़ चाट में रिवील किया है दाट फेलियर मेक्स हर रोली सद और ये तब हुआ जिफ शाहिद आलिया स्टार शांदार बॉक्स ओफिस पर फेल हो गई फिल्मुर्था पंचाब एक ऐसी फिल्म है जिसने आलिया को एक अलग मुकाम पर पहुंचा दिया इसमें आलिया की आक्टिंग को लोगों ने बहुत अप्रीशेट किया और उन्हीं इस फिल्म के लिए Filmfare Award in the Best Actress category से भी नवाजा गया आलिया भट एक ऐसी बॉलिवुड अक्टिंग से ही नहीं पर अपनी सिंगिंग से भी सबको अपना दिवाना बना देती है वेरी फ्यू पीपल नो कि आलिया ने एर हैमान की सिंगिंग अकाड़मी से ट्रेनिंग भी ली है आलिया भट एक ऐसी आक्टिंग है जो बहुत तेजी से सफलता की सीडिया चरती जा रही है आलिया का सफर अभी बहुत बाकी है लेकिन अभी तकी करेर को देख के यही लगता है कि आलिया आगी जाकर कई मुकामों को हासल करेंगी